विदर्भ के 160 छात्रों ने अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए 100 उपग्रह बनाने के लिए अब्दुल कलाम इंटरनेशनल फाउंडेशन की पहल में भाग लिया। छात्रों ने शहर के Vincent Pallotti college of engineering में आयोजित एक कार्यशाला में उपग्रहों का निर्माण किया। विशेष रुचि के तथ्य यह है कि इन छात्रों में गढ़चिरौली के दूर दराज के क्षेत्रों के आदिवासी छात्र शामिल है। देश भर से 1000 छात्रों और राज्य भर से 375 छात्रों की अंतरिक्ष अनुसंधान पेलोड क्यूब्स चैलेंज 2021 में भाग लिया गया था। इनमें से 160 छात्र विदर्भ के हैं। इनमें म्युनिसिपल स्कूल, जिला परिषद स्कूल, आदिवासी आश्रम स्कूल, धारावी झुग्गियों के छात्रों के साथ साथ विकलांग छात्र भी शामिल है। बुलंदाना जिले के जलगांव जामोद, भंडारा जिले के लखनी, तुमसर यवतमाल जिले के पुसाद, गोंदिया जिले के नेर, देवरी, सकोली, सलौना, मुरडोली, दरेकासा जैसे दूर दराज के इलाकों के छात्रों ने उपग्रह का निर्माण किया। डॉक्टर रामेश्वरम एपीजे अभिनव कार्यशाला का आयोजन अब्दुल कलाम इंटरनेशनल फाउंडेशन द्वारा किया गया था। कार्यशाला में छात्रों ने 25 से 80 ग्राम वजन का एक उपग्रह बनाया और इसका परीक्षण किया। विश्व एशिया के साथ साथ राष्ट्रीय स्तर के रिकॉर्ड के लिए इस परियोजना को रिकॉर्ड करने के प्रयास चल रहे हैं। विश्व में सबसे कम छात्रों द्वारा बनाए गए 25 से 80 ग्राम वजन वाले 100 उपग्रह रामेश्वरम में एक साथ लॉन्च किए जाएंगे। इन उपग्रहों को 35,000 से 38,000 मीटर की ऊंचाई पर उच्च ऊंचाई वाले वैज्ञानिक गुब्बारों द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इन पूरे उपग्रहों को एक स्थान पर रखा जाएगा। इसमें पैराशूट, जीपीएस ट्रैकिंग सिस्टम और लाइव कैमरा भी होगा। वहां से उपग्रह पृथ्वी के केंद्र में ओजोन, कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर और अन्य जानकारी भेजेंगे। उपग्रह के साथ सात से आठ प्रकार के पौधे के बीज भी भेजे जाएंगे। अंतरिक्ष से लौटने के बाद इन बीजों पर पड़ने वाले प्रभाव का भी अध्ययन किया जाएगा। प्रक्षेपण के बाद उपग्रहों को जमीन पर वापस आने में पाँच से आठ घंटे का समय लगेगा। छात्र घर से सैटेलाइट लॉन्चिंग, सैटेलाइट भेजने की जानकारी ऑनलाइन देख सकेंगे। इस परियोजना की शुरुआत डॉक्टर एपीजे इसे Abdul Kalam international foundation, space zone India और चेन्नई में मार्टिन ग्रुप के सहयोग से किया जा रहा है। यह परियोजना भारत रत्न डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के विचार से प्रेरित होकर छात्रों के बीच अंतरिक्ष अनुसंधान में रुचि पैदा करने के लिए इसे लागू किया जा रहा है। इस तरह की जानकारी फाउंडेशन के महासचिव मिलिंद चौधरी और महाराष्ट्र समिति के एक सदस्य डॉक्टर विशाल लिच्छे द्वारा योगदान दिया गया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.